हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आप में से बहुत सारे बिगनर का मेरे पास मैसेज आया जो सर Indicator कौन सा टाइम फ्रेम पर कामकाज करती है। देखिए मैं आज इस वीडियो के अंदर सारे चीज़ें जो है क्लियर कर दूंगा, कौन से टाइम फ्रेम पर Indicator कामकाज करती है और कितनी इसकी एक्यूरेसी होती है और क्या ये बाय एंड सेल का सिग्नल देती है। देखिए मैं सारे कंसेप्ट जो है इस वीडियो के अंदर क्लियर करूंगा, मैं आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर भी दिखाऊंगा। पहले हम इसको समझ लेते हैं। देखिए कोई भी Indicator होता है वो हमें क्या बताता है, ओवरबोर्ड ओवरसोल्ड, ठीक है। लेकिन अगर आप लोगों को technicalanalysis के बारे में नहीं पता है, कैंडल स्टिक के बारे में नहीं पता है, तो आप लोग उस Indicator के माध्यम से भी ट्रेड नहीं कर सकते हो। देखिए बहुत सारे बिगनर जो सिंपल मूविंग एवरेज होता है उसको भी लगा करके मार्केट के अंदर पैसा बनाते हैं, प्रॉफिट बनाते हैं, लेकिन उसका सही तरीका अगर आप लोग सीख जाओगे कौन से टाइम फ्रेम पर हमें Indicator को लगाना चाहिए, तो आप लोग मार्केट के अंदर 100% मैं कह देता हूं प्रॉफिट बनाओगे, ठीक है। देखिए ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है, मैं आप लोगों को रिकमेंड नहीं कर रहा हूं कि आप लोग ट्रेड करें। आप लोगों का कैपिटल है, आप लोग जिस ब्रोकर के अंदर जिस एप्लीकेशन के अंदर कामकाज करते हो वो भी आप लोगों का है, ठीक है। अब चलिए बिना देरी करते हुए हम चलते हैं सीधा स्क्रीन के ऊपर। तो देखिए दोस्तों अब हम स्क्रीन के ऊपर आ चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं ये निफ्टी 50 का चार्ट है। तो देखिए अब हम पहले बात करेंगे जो किसी भी Indicator का एक्यूरेसी कितनी परसेंट है। तो देखिए दोस्तों मैं यहाँ पर साफ कह देना चाहता हूँ, जो कोई भी Indicator हो, मैं आज सिंपल मूविंग एवरेज के बारे में बात करूंगा। आप लोग एक्स वाई जेड जो भी Indicator को फॉलो करते हैं, जो भी Indicator आप अपने ट्रेडिंग चार्ट के ऊपर लगाते हैं, वो सारे चीज़ें क्लियर कर दूंगा आज मैं इस वीडियो के अंदर। तो देखिए पहले एक्यूरेसी की बात करेंगे तो किसी भी Indicator का एक्यूरेसी होता है ओनली 50%, बोलो तो इससे भी कम ही होता है, इससे ऊपर एक्यूरेसी बिल्कुल भी नहीं होता है Indicator के अंदर। देखिए Indicator क्या दर्शाती है, ओवरबोर्ड ओवरसोल्ड। बस आप लोगों को वहां पर क्या करना है, मूवमेंट को कैप्चर करना है। देखिए जब तक चीजें सीखेंगे नहीं आप लोग तब तक आप लोगों को अच्छे से समझ में नहीं आएगा और मार्केट के अंदर प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। तो इसीलिए जो है आप लोगों को पहले लर्न करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप लोग मार्केट के अंदर अर्न कर सकते हो।
अब चलिए बात करते हैं टाइम फ्रेम का। तो देखिए, कोई भी टाइम फ्रेम के अंदर आप लोग ट्रेड करोगे, कोई भी टाइम फ्रेम लगा लो, चाहे वो पाँच मिनट हो, चाहे पंद्रह मिनट हो, चाहे तीस मिनट हो, चाहे वन डे का हो, चाहे वीकली का हो, लेकिन आप लोगों को Indicator यही चीज बताएगा जो ये ओवरबोर्ड हो गया है और ये ओवरसोल्ड हो गया है। मैं आप लोगों को अलग-अलग टाइम फ्रेम के अंदर दिखाऊंगा सिंपल मूविंग एवरेज के अंदर, ठीक है। अब चलिए, अब हम पहले मैं आप लोगों को पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर सिंपल मूविंग एवरेज लगा के दिखाता हूं। देखिए, मैं आप लोगों को पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर सिंपल मूविंग एवरेज लगा के दिखा रहा हूं। ये देखिए, ये क्या होता है, एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में कामकाज करती है कोई भी Indicator हो, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं, ये देख लीजिए, आप लोग को मैं एग्जांपल के तौर पे दिखा देता हूं। ये देख सकते हैं, यहाँ से सपोर्ट लिया गया, यहाँ से सपोर्ट लिया गया, फिर यहाँ से सपोर्ट लिया गया, देख सकते हैं आप लोग। इससे हमें क्या पता लगता है, जो मार्केट का ट्रेंड है वो क्या है, अप ट्रेंड है। अब मैं आप लोगों को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर दिखाता हूं। अब आप लोग देख सकते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी वही चीजें यहाँ पर दिख रही है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ से सपोर्ट लिया गया है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं कोई भी टाइम फ्रेम का ये एक्यूरेसी नहीं होता है जो आप लोगों को कौन सा टाइम फ्रेम को लगाना चाहिए, लेकिन इंट्राडे के बेस पर कौन सा टाइम फ्रेम सही होता है वो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। पहले ये सारी चीजें जो है क्लियर हो जानी चाहिए। तो देख सकते हैं आप लोग 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी वही चीजें यहाँ पर दिख रही है। क्या दिख रही है, यहाँ जो Indicator लगा हुआ है हमारा सिंपल मूविंग एवरेज लगा हुआ है, और ये Indicator जो है आप लोग देख सकते हैं, ये जो ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन के ऊपर ही अभी क्या है, निफ्टी 50 ट्रेंड कर रही है, यानी कि अप ट्रेंड है। अब मैं आप लोगों को 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर दिखाता हूं। अब आप लोग देख सकते हैं 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी ये क्या ले रही है, सपोर्ट ले रही है, ये ब्लू लाइन के ऊपर ही ट्रेड कर रही है। तो क्या है, अभी निफ्टी 50 अप ट्रेंड के अंदर है। अब चलिए मैं आप लोगों को वन डे के चार्ट पर ले चलता हूं। अब आप लोग देख सकते हैं वन डे के चार्ट के ऊपर भी आप लोग देख सकते हैं ये जो ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन के ऊपर ही निफ्टी 50 ट्रेंड कर रही है। तो अभी क्या है, निफ्टी 50 बुलिश है, यानी कि अप ट्रेंड के अंदर है। आप लोग वन डे के चार्ट के ऊपर भी देख सकते हैं। सेम प्रोसीड में आप लोगों को सारी चीजें दिखा रहा हूं यहां पर। अब मैं आप लोगों को वीकली चार्ट के ऊपर ले चलता हूं। अब आप लोग देख सकते हैं वीकली चार्ट के ऊपर भी ये जो ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन के ऊपर ही निफ्टी 50 अभी ट्रेड कर रही है। तो अभी क्या है, निफ्टी 50 बुलिश है। मैंने आप लोगों को हर एक टाइम फ्रेम के अंदर दिखा दिया जो Indicator कितना कामकाज करती है। अब चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूं इंट्राडे के बेस पर कौन सा टाइम फ्रेम रखना चाहिए और उस टाइम फ्रेम की कितनी एक्यूरेसी होती है Indicator के अंदर। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर। देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों को एक चीज कह देना चाहता हूं, जो इंट्राडे के लिए टाइम फ्रेम होना चाहिए वो होना चाहिए 15 मिनट का, यानी कि 15 मिनट का। इसमें क्या होता है, इसमें आपको एक्यूरेसी की बात करेंगे तो इसमें आप लोगों का जो एक्यूरेसी होगा Indicator के अंदर वो भी होगा 60% होगा, ठीक है। और जो 5 मिनट का टाइम फ्रेम होगा इसके अंदर 50% से भी कम एक्यूरेसी होगा, कोई भी Indicator आप लोग लगा लीजिए, ठीक है। सारा माइंड का खेल होता है, सारे Indicator कामकाज करती है, लेकिन आप लोगों का माइंडसेट नहीं है। सभी Indicator कामकाज करती है मार्केट के अंदर। आप लोग जो भी Indicator लगा लीजिए उसके अंदर सिर्फ सिर्फ आप लोगों को क्या शो करेगा, ये ओवरबोर्ड हो गया है, ये ओवरसोल्ड हो गया है। लेकिन आप लोगों को ये नहीं पता होगा जो हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ है, तब तक आप लोग मार्केट के अंदर प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। ये 100% मैं चैलेंज देके कह देता हूं आप लोगों को। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आप लोगों को चार्ट यहां पर क्लियर करके दिखाता हूं। देखिए आप लोग यहां पर क्या गलतियां करते हो, सबसे पहले गलतियां क्या करते हो, आप लोग मल्टीपल यहां पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रा कर लेते हो। जैसे कि let's suppose आप लोग देख सकते हैं यहां पर एक आप लोगों ने रेजिस्टेंस को ड्रा कर लिया, एक यहां पर आप लोगों ने रेजिस्टेंस को ड्रा कर लिया, ठीक है। इसमें आप लोग क्या हो जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। आप लोगों को मेजर रेजिस्टेंस और मेजर सपोर्ट को यहां पर देखना है, वो कौन सा टाइम फ्रेम रखना है वो आप लोगों को 15 मिनट का टाइम फ्रेम पर ही क्लियर कट दिखेगा। यहां पर क्या होगा, जो कैंडल होगा ब्लेंड हो जाएगा। जैसे आप लोगों को यहां पर समझ में नहीं आ रहा है ये सपोर्ट है कि रेजिस्टेंस है, तो आप लोग 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर करोगे अगर ट्रेड, तो आपकी एक्यूरेसी यहां पर 60 से लेकर के 70% तक बढ़ जाएगी। जब तक आप लोगों को सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बारे में नहीं पता लगेगा तब तक आप लोग कोई भी Indicator लगा लोगे वो काम नहीं करेगा। ये मैं आप लोगों से साफ कह देना चाहता हूं। मैं आप लोगों को आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर यहां पर सारी चीजें क्लियर दिखा देता हूं। ये आप लोग देख सकते हैं यहां पर मैंने 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा दिया। अब जो हमारा मेजर रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है ये वाला, आप लोग देख सकते हैं। कभी भी मैं आप लोगों को कहता हूं जो दो पॉइंट को आप लोगों को कनेक्ट करना है कोई भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रा करने के लिए, और उसमें भी आप लोगों को ये देखना है जो मेजर रेजिस्टेंस कौन सा है और मेजर सपोर्ट कौन सा है। तो आप लोग देख सकते हैं ये हमारा एक मेजर रेजिस्टेंस है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दो पॉइंटों को कनेक्ट कर दिया है, आप लोग यहाँ पर क्लियर कट देख सकते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, मेजर रेजिस्टेंस के रूप में कामकाज करेगी। आप लोग देख सकते हैं ये हमारा मेजर रेजिस्टेंस हो गया। आप लोगों को यहाँ पर ट्रेड सेटअप कैसे बनाना है, देखिए आप लोगों ने यहाँ पर क्या किया, Indicator लगा दिया, जो कि हर एक बिगनर यहाँ पर सिंपल मूविंग एवरेज को अपने चार्ट के ऊपर प्लॉट करते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ से इस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट किया गया। आप लोगों को ऐसे एंट्री नहीं ले लेना है धड़ल्ले से, आप लोगों को एंट्री कैसे लेना है, सिर्फ और सिर्फ रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है। जैसे कि देखिए डबल कंफर्मेशन के लिए आप लोगों को यहाँ पर क्या करना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट किया तो ये हमने यहाँ पर रेजिस्टेंस को ड्रा कर लिया और आप लोग देख सकते हैं ये हमारा सिंपल मूविंग एवरेज है और सिंपल मूविंग एवरेज से भी यहाँ पर क्या किया गया, सपोर्ट लिया गया। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जब भी कोई रेजिस्टेंस ब्रेकआउट करती है तो वो हमारे लिए क्या काम करती है, सपोर्ट के रूप में काम करती है। तो आप लोग देख सकते हैं ये हमारा Indicator है सिंपल मूविंग एवरेज का, यहाँ से भी सपोर्ट लिया गया और ये जो हमारा पहले रेजिस्टेंस था यहाँ से भी सपोर्ट लिया गया। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ से रिट्रेसमेंट करके दोबारा फिर इसको जो है यहाँ पर ब्रेकआउट किया, तब आप लोगों को यहाँ पर एंट्री लेनी थी। और जो आप लोगों का टारगेट रखना चाहिए, टारगेट आप लोगों का जो फर्स्ट रेजिस्टेंस, जैसे कि इमीडिएट हमारा रेजिस्टेंस यहाँ पर है तो यहाँ तक का आप लोगों को टारगेट के लिए जाना चाहिए। और एसएल हमेशा आप लोगों को जिस कैंडल पे आप लोग एंट्री लेते हो, लेट्स सपोज आप लोगों ने इस कैंडल पर एंट्री लिया, ये जो कैंडल है इस पर एंट्री लिया, तो आप लोगों को जो एसएल लगाना चाहिए उसका जो प्रीवियस कैंडल होगा, जैसे कि ये हमारा प्रीवियस कैंडल है, मैं आप लोगों को यहाँ पर चार्ट को थोड़ा सा क्लियर करके दिखाता हूँ। अब आप लोग देख सकते हैं जैसे कि इस कैंडल पर हम लोगों ने एंट्री लिया और ये इसका प्रीवियस कैंडल है, ये जो हैमर कैंडल है आप लोग देख सकते हैं। इस कैंडल का जो लो होगा थोड़ा बफर लगा के यहाँ तक का आप लोगों को एसएल लगाना चाहिए और टारगेट आप लोगों को रखना चाहिए जो आप लोगों का इमीडिएट रेजिस्टेंस है वहां पर अगर आप लोग एसएल को ट्रेल करते हो तो बड़ा बड़ा मूवमेंट आप लोग कैप्चर कर सकते हो। जब तक आप लोग priceaction को नहीं समझोगे ना तब तक आप लोग मार्केट के अंदर प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। और आप लोगों का जो कंफ्यूजन था वो मैंने इस वीडियो के अंदर सारी चीजें जो है क्लियर कर दिया। हर एक Indicator काम करता है, लेकिन Indicator क्या कहता है, ये ओवरबोर्ड हो गया, ये ओवरसोल्ड हो गया। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूं सारे कंसेप्ट जो है क्लियर हो चुकी होंगी। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।